Hello friends, welcome to Ars Study Point channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि हमारे देश में कोरोना वायरस जैसी महामारी पूरे भयानक तरीके से फैली हुई है। ऐसे में किसी को ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, तो किसी को बेड नहीं मिल रहा है, या तो किसी को मेडिसिन नहीं मिल रहा है। इस वजह से बहुत लोगों की जानें जा रही हैं। तो फ्रेंड्स, आप सभी को अफवाहों से बचना है और कोविड-19 की वैक्सीन लेनी है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर कोविड-19 वैक्सीन लगवाने के लिए आपको क्या करना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई देरी के हम आपको बताते हैं कि आपको कोविड-19 वैक्सीन लगवाने के लिए क्या करना होगा। सबसे पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। बिना रजिस्ट्रेशन वैक्सीन नहीं लगेगी। आप पहले से रजिस्ट्रेशन कर अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। इसके लिए corona vaccine intelligence network CoWIN platform बनाया गया है। इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पर वैक्सीन से संबंधित हर डाटा उपलब्ध होगा। 18 प्लस के लिए वॉक इन की सुविधा उपलब्ध नहीं है, पर 45 प्लस को अब भी वॉक इन की सुविधा मिलेगी। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि 18 प्लस के लिए वॉक इन की सुविधा उपलब्ध नहीं है। वॉक इन की सुविधा का मतलब होता है कि आपको एक पहचान पत्र ले जा करके किसी भी वैक्सीनेशन सेंटर पर तुरंत रजिस्ट्रेशन हो जाएगी और वहीं पे वैक्सीन आपको लग जाएगी। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि 45 प्लस को अभी वॉक इन की सुविधा मिलेगी, यानी 1 जनवरी 1977 से पहले जन्मे लोग बिना रजिस्ट्रेशन भी वैक्सीनेशन सेंटर पहुंचकर टीका लगवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर रजिस्ट्रेशन कैसी होगी। आरोग्य सेतु एप्लीकेशन और कोविन की वेबसाइट CoWIN dot government dot in पर रजिस्ट्रेशन हो रहा है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यह करना होगा। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि आरोग्य सेतु एप्लीकेशन और कोविन की website CoWIN dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन हो रहा है। फ्रेंड्स, आपको रजिस्ट्रेशन कराने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लोग दे देंगे, आप वहां से डायरेक्ट जा करके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए हम आगे देखते हैं कि आपको रजिस्ट्रेशन कराने के लिए क्या-क्या करना होगा। सबसे पहले तो मोबाइल नंबर को ओटीपी से वेरीफाई करना होगा। उसके बाद आधार कार्ड, पैन कार्ड या किसी अन्य फोटो पहचान पत्र के अनुसार जानकारी देनी होगी। उसके बाद पिन कोड आदि डालकर वैक्सीनेशन साइट, तारीख और समय चुनना होगा और एक मोबाइल नंबर से अधिकतम 4 लोगों का ही रजिस्ट्रेशन हो सकेगा। 45 प्लस को सरकारी अस्पतालों में वैक्सीन फ्री में लगेगी, जबकि प्राइवेट अस्पतालों में वैक्सीन लगाने के लिए 250 रुपये देने होंगे। जिन राज्यों ने 18 प्लस को भी फ्री में वैक्सीन लगाने का फैसला किया है, वहां एक सी व्यवस्था होगी। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि हमारे देश के कुछ राज्यों ने 18 प्लस वालों को भी फ्री में वैक्सीन लगाने की घोषणा की है।
तो फ्रेंड्स चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर वॉक इन की सुविधा किसे मिलेगी। फोर्टी प्लस, फोर्टी फाइव प्लस को अभी भी वॉक इन की सुविधा जारी रहेगी, पर 18 प्लस के लिए सरकार ने रजिस्ट्रेशन और पहले से अपॉइंटमेंट लेना अनिवार्य किया है ताकि वैक्सीनेशन सेंटर पर भीड़ से बचा जा सके। फ्रेंड्स कोविड-19 जैसी महामारी जो कि एक दूसरे से के संपर्क से फैलता है, उसी और वैक्सीनेशन सेंटर पर भीड़ नहीं लगे उस वजह से 18 प्लस के लिए सरकार ने रजिस्ट्रेशन और पहले से अपॉइंटमेंट लेना अनिवार्य किया है। 45 प्लस व्यक्ति अपना फोटो पहचान पत्र देकर ऑन द स्पॉट रजिस्ट्रेशन कर वैक्सीनेशन का वैक्सीन का डोज ले सकते हैं। अर्थात 45 प्लस जिनका भी एज है उनको रजिस्ट्रेशन कराने की ज़रूरत नहीं है और 18 प्लस वालों को रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है। तो फ्रेंड्स चलिए हम आपको बताते हैं कि किन राज्यों ने सबको फ्री में वैक्सीन डोज देने की घोषणा की है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि केंद्र सरकार ने जैसे ही 18 प्लस आबादी को वैक्सीनेट करने की पॉलिसी की घोषित पॉलिसी घोषित की, उसी टाइम मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य ने सबसे पहले फ्री वैक्सीन लगाने का ऐलान किया। इसके बाद अब तक 24 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने फ्री में फ्री में 18 प्लस वालों को वैक्सीन लगाने की घोषणा कर चुके हैं। इनमें बिहार, झारखंड, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, गोवा, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, गुजरात, केरल, उड़ीसा शामिल है। फोर्टीन फाइव प्लस को वैक्सीनेट करने का खर्च केंद्र सरकार उठा रही है। थैंक यू दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया कि आखिर 18 प्लस वालों को कोरोना की वैक्सीन कैसे लगेगी। फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि हमारे देश में बहुत ही भयानक तरीके से कोरोना महामारी फैली हुई है। ऐसे में बहुत सारे लोग अफवाह भी फैला रहे हैं कि वैक्सीन लेने से उनको तरह तरह की बीमारियां होंगी, उनकी इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो जाएगी। तो फ्रेंड ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, ये सिर्फ अफवाह है। आप, आप सभी जागरूक बनिए और कोरोना के वैक्सीन ज़रूर लीजिए फ्रेंड्स। और साथ ही आप सभी कि सरकार द्वारा जारी किए हुए गाइडलाइंस को फॉलो कीजिए, घर पे रहिए, बिना वजह बाहर नहीं निकलिए। बाहर निकलते हैं तो मास्क पहन कर निकलिए और अपने हाथों को बार बार सैनिटाइज करते रहें और अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रांग रखें। थैंक यू दोस्तों, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।